हेलो फ्रेंट्स में हूँ शुभोजीत और टेक्निकल शुभोजीत मैं आपका सागात है मैं अज बता हूँगा अगर आपके फोन में आपके टास्च प्रॉब्लेम हो रहा है तो फिर उसे कैसे सॉल्ब कर सकते हो यह जो प्रॉब्लेम में गोष्ट प्रॉब्लेम नम से भी तो फिर अगर प्रॉब्लेम अप्रेस कर रहे हो तो फिर आप जो में बता रहा हूँ अभी कर लीजे तो फिर ठीक हो जागा इससे पहले मेरे चनल का अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो फिर पहले जान लेते हैं क्यों होता है अगर आपके फोन पर स्कीन पर इसके लिए भी आपके फोन हैंक कर सकते हैं इसके रिगार्डिंगे प्रॉब्लेम हो सकते हैं प्रॉब्लेम कैसे हो सकते हैं इस प्रॉब्लेम जो है आपके कोई भी आप ऑटमेटिकली और होने लगता है या फिर किसी भी नंबर पर कॉल चला जाता है किसी भी आप ऑटमे कुछ मिनिट के बाद या फिर एक घंटे के बाद आप आपवरियू ४ करने के बाद ढिस्प्लेश लैबल पर क्लिक आए उसके बाद छो मों आई करने के बाद भी बहुत जो नहीं होगा और ह двух Domain decisions of tässä isite nyrov.com तो फिर आगर फिर भीść फिर में सब अशनय कर रहा है Automatic Start27 recommend You तो फिर आपको करना क्या है तो फिर आपको प्लेश्टोर में जाना आए प्लेश्टोर में जाने के बाद आपको यहां पर सार्च करना क्लीन मांस्टर्ट ठीक है क्लीन मस्टर्श स्वाइब इस एब को और इन्सीलक नही算 के बाद आपको इस तरीके से सी क्लीन के से जाने के बाद उस एब के अंदर आपको यहां पर जो हे आप्टिम tom को अप्शिन मिल जाएगा और या पर आपको बहुत सारे जो cleaner, deep clean का option है, deep clean उसकर के आप जो है, बहुत सारे जो junk file है, उसे आप delete कर दीजिए, ठीक है, उसके बाद आप फोन को reboot कर लीजिए, डिलीट करने के बाद, तो फिर आपका जो problem हो रहा था, automatic touches problem, जो हो रहा था, वो का फिर अब तक नहीं होगा, य आपके phone के Android के software update में भी problem हो सकता है, या फिर आपके phone अगर update आ रहा है, तो फिर आपको करना क्या है, setting में जाना है, ठीक है, उसके बाद आपको about phone में जाना है, उसके बाद system update पर click करके, अप चेक कर लीजिए, अपके phone पर कोई latest update आया है, या फिर नहीं आया है, ठीक है, अगर आजाता है, तो फिर आप update कर लीजिए, क्योंकि पूराने सब्टेर में बहुत सरे box रहता है, तो फिर आपके phone पर तो फिर आप apply कर सकते है, और अप यहाद तक आपके problem जो है, वो solve हो सकता है, ठीक है, अगर फिर भी आपको issue आ रहा है, तो फिर आपको फिर से क्या क करना है, फिर से setting पर जाना है, ठीक है, setting पर जाने के बाद आपको यहाँ से additional setting में जाना है, उसके बाद आपको यहाँ पर एक option मिल जाएगा, backup and reset का, उसके बाद आप backup कर लीजिएगा, उसके बाद अगर आप चाहो तो backup कर सकते हो, उसके बाद आप यहाँ पर factory data reset कर सकते ह हो ठीक है तो पूर के अपके फोन पर जो डाटा हो यह novo सकता है पर हाड़ वर ब्रभल्दом भी है जो है आपको फ् mớiसिंग कर देगा मतलब आपके डिस्प्लेंगां गुछ प्रॉब्लेम नहीं आता है तो फिर फ्रत ठीसक्ता है मैईक्रोमला geb भी जुब हो सकता है ठीक है और आप भी इस इस Master machine को डिस्तले को खुछ सकते हो ठीक है क्लिय कर सकते हो अवर जो चसमे के जो बॉक्स नादेर आपको मिल जाएगा ठीक है तो फिर इसे क्लीन करके भी देख सकते हो फिर प्रोब्लम का पी हत तक आपको धूर हो जाएगा ठीक है तो फिर वीडियो में बस इतना ही वीडियो अगर आपको अच्छा लेगा तो फिर जरू लाइकन स्यार कर